Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। तो दोस्तों आज अगेन आपके सामने one of the most beautiful mathematics का लेक्चर वीडियो मैं फिर से लेकर आ चुका हूं। और आज के दिन अगेन जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे जो छोटे बच्चे हैं सेवन्थ एट नाइन्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट, उनके लिए सिलेबस तो ऑलरेडी सब चीज कंप्लीटेड है, आप सभी के लिए साइंस कंप्लीटेड है, पूरा मैथ्स कंप्लीटेड है, सभी के चैप्टर्स के लेक्चर बाय लेक्चर वीडियोस भी हमारे चैनल के ऊपर प्रेजेंट है। आप चाहिए तो जाके ढूंढ लो, आपको सब चीज मिल जाएगा, आपको जो सब्जेक्ट जो टॉपिक पढ़ना आपको सब चीज मिल जाएगा। लेकिन हमने आपके लिए एक स्पेशल चीज चालू किया था। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा जब नया बैच चालू हुआ डिजिटल बोर्ड के साथ, तो हमने आपसे एक प्रॉमिस किया था कि आप लोगों के लिए जो मैथमेटिक्स सब्जेक्ट होगा और अगर उसमें प्रॉब्लम सेट होगा तो पूरा पूरा प्रॉब्लम सेट हम लोग करवाने वाले हैं। तो अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन जो नए लोग हैं जिनको नहीं पता है तो हम प्रॉब्लम सेट पढ़ाना भी स्टार्ट कर चुके हैं दोस्तों। और आज देखो दोस्तों नाइन्थ स्टैंडर्ड का मैथ्स टू सब्जेक्ट का यानी ज्योमेट्री सब्जेक्ट का चैप्टर नंबर टू, जिसका नाम है दोस्तों Parallel Lines, इसका Problem Set 2 आज सॉल्व कराने वाले हैं। और ऑलरेडी इसका लेक्चर नंबर टू है, यानी इसका एक लेक्चर ऑलरेडी बन चुका है। और इसके पहले नाइन्थ स्टैंडर्ड के जो आपका मैथ्स है ना, पहला जो पार्ट है उसका दो चैप्टर के प्रॉब्लम सेट कंप्लीट हो चुके हैं। इसका भी पार्ट वन का भी, पार्ट टू का भी जो पहला चैप्टर है बेसिक कंसेप्ट इन ज्योमेट्री वाला, वो भी कंप्लीट हो चुका है। तो आप जाके चेकआउट कर सकते हो, हमारे चैनल में प्लेलिस्ट हमने बनाया हुआ है, वहां से आपको हेल्प हो जाएगी। मतलब कोई भी चीज की कमी नहीं है, आपको बस जो चाहिए वो मिल जाएगा, बस सर्च करने आना चाहिए या फिर ढूंढने आना चाहिए, आपको हर एक चीज हमारे चैनल पर मिल जाएगा। बस अच्छी तरीके से वीडियोज ढूंढो, जितना हो सके प्यार दो, जितना हो सके कंसेप्चुअल नॉलेज को क्लियर करो और आगे अच्छे मार्क्स लेकर आना, यही बस आप लोग की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी और हमारा एक यही सपना है। और साथ ही में हमारा वन मिलियन बहुत नजदीक आ रहा है, तो अगर आप लोग सपोर्ट दिखाओगे तो डेफिनेटली हम बहुत जल्दी वन मिलियन को टच कर पाएंगे। तो प्लीज शेयर करना हमारे वीडियोस को सभी बच्चों तक, ताकि हर बच्चा हमारे वीडियोस देख के कंसेप्चुअल नॉलेज को क्लियर कर सके, ठीक है। और साथ ही में Instagram यूज करते हो तो मुझे जरूर से फॉलो कर लेना, link is given in the description box. चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो सबसे पहले Problem Set 2 जो ये चल रहा है हमारा, तो इसमें स्टार्टिंग के जो दो क्वेश्चन है और पहले क्वेश्चन में तो पूरा पांच क्वेश्चन था वो हमने करा दिया, क्वेश्चन नंबर टू भी हमने करा दिया था प्रीवियस लेक्चर्स में। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Problem Set 2 की अगर हम बात करेंगे तो हम लोग देखने वाले हैं question number three, question number four और क्वेश्चन नंबर फाइव, तीन ही क्वेश्चन कराने वाला हूं। फिर उसके बाद भी तीन क्वेश्चन बचेगा तो तीसरे लेक्चर में ये प्रॉब्लम सेट खत्म हो जाएगा। आराम आराम से जाना है, कोई घाई नहीं है, बहुत अच्छा पोर्शन हो गया है, मतलब सिलेबस तो पहले कंप्लीट है ना, खाली प्रॉब्लम सेट ही बाकी है, तो वो हो जाएगा within like ten to fifteen days के अंदर पूरा प्रॉब्लम सेट कंप्लीट हो जाएगा। तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं। साइंस के एक्सरसाइज के कॉन्सेप्चुअल सॉल्यूशन भी आपको मिलेंगे, टेंशन मत लेना, उसके वीडियोस भी बेहतरीन तरीके से आएंगे। बस बने रहो हमारे साथ और प्यार दिखाते रहो। चलो सबसे पहले यहां पे देखेंगे prove that if a line is perpendicular to one of the two parallel lines then it is perpendicular to the other line also. इसको समझो क्या बोल रहा है कि प्रूव that करना है, चलो ठीक है प्रूव करेंगे मान लिया, लेकिन क्या प्रूव करना है? If a line is perpendicular to one of the two parallel line, मतलब क्या बोल रहा है कि यहां पे क्या होंगे दोस्तों, यहां पे दो पैरेलल लाइन होंगे। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूं, दो पैरेलल लाइन को ड्रॉ करता हूं। Let suppose मेरा एक ये पैरेलल लाइन है और दूसरा ये वाला मेरा पैरेलल लाइन है, ठीक है, ये दो मेरे पैरेलल लाइन है।
और इसमें बोला है कि एक लाइन है जो परपेंडिकुलर है दोनों पैरेलल लाइन से, मतलब एक जो लाइन होगा मेरा वो लाइन क्या है, ये दोनों में से जो पहला वाला परपेंडिकुलर जो लाइन ना पैरेलल लाइन उससे परपेंडिकुलर है। ड्रॉ करना है हम लोग को, तो ऑब्वियसली हम लोग किस प्रकार ड्रॉ करेंगे, मतलब एक लाइन हम लोग को यहां से इस प्रकार ड्रॉ करना पड़ेगा, छोटा करता हूं ड्रॉ, ऐसा ड्रॉ करना पड़ेगा। और बोल के रखा है इन्होंने कि ये जो मेरा पैरेलल लाइन है, ठीक है ना, मैं आपको बता दूं ये जो पैरेलल लाइन है ये मेरा पहले लाइन से क्या है, पहले पैरेलल लाइन से परपेंडिकुलर है। तो हमें पूछना है, हमें ये बोल रहा है कि प्रूफ करके दिखाओ, तो ये जो दूसरा लाइन है ना ये भी हमारे इस लाइन से क्या है, परपेंडिकुलर, मतलब यहां पे भी परपेंडिकुलर आएगा। इस प्रकार से हमें प्रूफ करके दिखाओ, मतलब ये लाइन और ये परपेंडिकुलर इसके लिए भी है, सिर्फ इसके लिए नहीं है। तो ऐसा प्रूफ करके हमें दिखाना है, तो हम लोग बिंदास प्रूफ करके दिखा सकते हैं, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो सबसे पहले इसका कुछ नामकरण कर लेते हैं हम लोग। नाम दे देता हूं मैं ए बी, यहाँ पे मैं रख देता हूं सी डी, नाम रख दिया। और बीच में कुछ नाम रखना चाहते हो तो आप जो नाम रखना चाहते हो रख लो। तो मैं बीच में नाम रख लेता हूं, ये पूरे का नाम पीक्यू रख लेता हूं, और बीच में जो पॉइंट कट हो रहे हैं इसका नाम मैं ई रख लेता हूं, और इसका नाम जो है मैं एफ रख लेता हूं, ठीक है, ई और एफ, समझा, बहुत बेसिक चीज है। चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्लियरली क्या बता सकते हैं कि यहाँ पे क्या क्या दिया हुआ है, गिवन क्या है मेरे पास। तो गिवन में अगर आप देखोगे तो क्लियर कट बोल के रखा है, क्या क्लियर कट बोल के रखा है इन्होंने, देखो ध्यान से, गिवन में क्लियर कट बोल के रखा है कि मेरा ये जो लाइन है ना ये ए बी से परपेंडिकुलर है, मतलब जो लाइन है मेरा। और दो, दूसरा चीज क्या बोला है कि ये दोनों आपस में पैरेलल है, मतलब हम लोग सीधा सीधा बोल सकते हैं कि जो लाइन मेरा ए बी है वो पैरेलल है किससे, लाइन सी डी से। ये तो मुझे पता ही है ना कि दोनों लाइन आपस में एक दूसरे को पैरेलल है, तो मैं बता सकता हूं ये दोनों लाइन एक दूसरे को पैरेलल है। फिर साथ ही में बोल के रखा है कि ये जो पीक्यू वाला जो लाइन है ये पहले वाले पैरेलल लाइन से परपेंडिकुलर है, तो मैं क्या बोल सकता हूं कि जो मेरा पीक्यू है वो परपेंडिकुलर है, किससे परपेंडिकुलर है, पहले वाले से, जिसका नाम है ए बी, इससे क्या है, परपेंडिकुलर है। ऐसा मैं बता सकता हूं ना, ये दो चीज तो मैं क्लियरली बोल सकता हूं। और साथ ही में हम लोग को प्रूफ क्या करना है, हम लोग को एक चीज प्रूफ करके दिखाना है। टू प्रूफ, प्रूफ क्या करना है, हमें प्रूफ ये करना है कि ये जो लाइन है जिसका नाम है पीक्यू, ये परपेंडिकुलर है दूसरे वाले से भी, यानी सीडी से भी परपेंडिकुलर है, ऐसा हमें प्रूफ करके दिखाना है। सिंपल है ना, प्रूफ कर लेंगे। कैसे प्रूफ करेंगे, यहां पे ध्यान देखना। प्रूफ क्या है मेरे लिए, प्रूफ क्या है, सबूत क्या मांगता है, ठीक है। सबूत ये है, अगर आप बिल्कुल ध्यान से देखो, एकदम अच्छी तरीके से अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको क्लियर कट पता चल जाएगा कि क्या होने वाला है यहाँ पे, ठीक है, बिल्कुल ध्यान से देखना। तो सबसे पहले यहां पे आप देखो क्या बोल रहा है प्रूफ में कि मेरा लाइन जो पीक्यू है ना, ये जो मेरा लाइन पीक्यू दिख रहा है आपको, ये किससे पैरेलल है, परपेंडिकुलर है, एबी से परपेंडिकुलर है। क्लियर है, दिख रहा है क्लियरली। यहां पे हम लोग को सीधा सीधा दिया हुआ है कि जो मेरा पीक्यू है, क्लियरली बोला है कि जो मेरा लाइन पीक्यू है वो परपेंडिकुलर है, किससे परपेंडिकुलर है, पीक्यू जो लाइन एबी से परपेंडिकुलर है, मैं ऐसा लिख सकता हूं। और ये क्यू है दिया हुआ है ना ये गिवन में, तो आप लिख सकते हो यहां पे इट इज गिवन, क्लियरली यहां पे गिवन लिखा हुआ है। नेक्स्ट स्टेप, अगर दूसरा स्टेप की अगर मैं बात करूं तो हम लोग क्या लिख सकते हैं कि यहां पे जब परपेंडिकुलर होगा तो मेरा जो एक एंगल बन रहा है AEP या फिर बोल लो PEB, दोनों में से कोई भी एक एंगल बोल लो, तो चाहे मैं लिखता हूं एंगल AEP, यह एंगल ले लो AEP वाला, या फिर दूसरा एंगल ले लेता हूं मैं PEB, ठीक है ना। ये दोनों ही एंगल आप देखोगे ये क्या है, PEB भी अगर वो परपेंडिकुलर था तो ये क्या हो जाएंगे, ऑब्वियसली 90 डिग्री हो जाएंगे। तो मैं बोल सकता हूं इट इज 90 डिग्री, करेक्ट है। ये मैं ऐसा बोल सकता हूं कि 90 डिग्री है, इसको मैं मान लेता हूं, चाहिए तो इक्वेशन नंबर 1 मैं मान लेता हूं, ठीक है। अब यहां पे क्लियर कट मैं बोल सकता हूं कि जब दो लाइन पैरेलल होते हैं और एक लाइन उसके बीच से यहां पे पास होके जा रहा है तो वो क्या होता है, ट्रांसवर्सल होता है। भले यहां पे चलो परपेंडिकुलर दिख रहा है, लेकिन हमने जो पैरेलल लाइन का कंसेप्ट पढ़ा था कि अगर if two lines are parallel to each other और एक लाइन उसके uh, बीच में से जा रहा है तो हम लोग उसको ट्रांसवर्सल मानेंगे। तो अगर मैं इसको ऐसा एक कंडीशन में डालूं कि मेरा जो लाइन ए बी है वो पैरेलल है लाइन सी डी से, और साथ ही में जो ये मेरा पी क्यू लाइन है, ये पी क्यू मेरे लिए क्या है, ट्रांसवर्सल है, तो मैं क्या लिख सकता हूं बताओ मुझे। ये अगर मेरा ट्रांसवर्सल है तो मैं क्लियरली एक स्टेटमेंट लिख सकता हूं कि जो मेरा पीईबी जो है ना, ये किससे कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, मुझे बताओ किससे कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, ईएफडी से कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, क्यों कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, कौन बताएगा रीजन? कमेंट सेक्शन में फटाफट से कमेंट में बताओ मुझे कि क्यों हो रहा है। सिंपल सी बात है, ये पीईबी जो है ये 90 डिग्री है और ये दोनों पैरेलल लाइन है और ये ट्रांसवर्सल है, तो हमारा एक प्रॉपर्टी है, क्या कहता है वो प्रॉपर्टी कि ये जो एंगल होता है उसके नीचे जस्ट जो एंगल होता है वो करस्पॉन्डिंग एंगल होता है, और करस्पॉन्डिंग एंगल एक दूसरे को क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं देयरफॉर कि ये जो मेरा एंगल है पीईबी, पीईबी लिया हुआ है ना हमने 90 डिग्री का, तो एंगल मेरा पीईबी जो है ये इक्वल हो जाएगा, किससे इक्वल हो जाएगा, ईएफडी से। लिख सकते हैं हम लोग, ये ईएफडी से क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा, जो कि क्या है 90 डिग्री है। तो हम लोग लिख सकते हैं कि ये 90 डिग्री है, तो हम लोग सीधा सीधा क्या बोल सकते हैं कि ये 90 डिग्री हमने बना दिया। मतलब मेरा ये जो आ गया ना दोस्तों, अगर आप देखोगे तो हमने इसको क्या बना दिया, अब 90 डिग्री बना दिया। तो वो जो 90 डिग्री बन जाएगा तो हमको पता है कि 90 डिग्री कब होता है, जब वो लाइन पैरेलल लाइन से क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। तो हमें यही तो प्रूफ करना था कि जो दूसरा वाला भी है वो भी परपेंडिकुलर। तो हम लोग सीधा सीधा लिख सकते हैं कि देयरफॉर पीक्यू जो होगा, लाइन पीक्यू नाम ले लो, लाइन पीक्यू जो होगा वो परपेंडिकुलर होगा, किससे परपेंडिकुलर है दोस्तों, सेकंड वाले से, जिसका नाम है सीडी। लिख दो यहां पे लाइन सीडी, और यही तो हमें प्रूफ करके दिखाना था। This is your final answer, hence proof लिख सकते हो नीचे लिखना है तो। बस यही था हमारा आंसर। कितना सिंपल था, सिंपल है ना कॉन्सेप्ट। देखो यही दो मार्क्स के लिए एग्जाम में पूछता है कभी कभी, अगर आप बिल्कुल ध्यान से करोगे इसको तो कोई भी मार्क्स कटने का चांसेस यहाँ पे नहीं होगा। सीधा सीधा लिख दो, आपका फुल मार्क्स यहाँ पे आपको मिल जाएगा। ठीक है, चले आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन के जाते हैं। चलो फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिख रहा है यहाँ पे, इन फिगर, ये एक फिगर दिख रहा है आपको, ठीक है, बहुत सिंपल है। अब ये फिगर में आप देखो, measure of some angles are given, कुछ एंगल्स दिए हुए हैं यहाँ पे। क्या दिया हुआ है, ये 50 डिग्री है, ये वाई है, ये एक्स है, ये 130 डिग्री दिया हुआ है, करेक्ट है। अब यूजिंग द मेजर, यही मेजरमेंट का यूज करना है और हमें निकालना है एक्स और वाई का वैल्यू। सिंपल है, निकाल लेंगे। उसके बाद हमें प्रूफ करके दिखाना होगा, शो करके कि ये जो लाइन एल है और ये जो लाइन एम है, ये दोनों एक दूसरे को पैरेलल है, ऐसा भी प्रूफ करके दिखाना है। ठीक है, तो चलो बारी बारी से सॉल्व करेंगे, टेंशन बिल्कुल लेने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो सबसे पहला जो स्टेप है वो क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे कि हम क्या करेंगे ना, हम क्या करेंगे, इसका कुछ नामकरण कर देंगे। नामकरण मतलब क्या होता है कि जो चीज हमें और चाहिए तो हम कुछ अल्फाबेट्स ऐड कर सकते हैं इसमें। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूं, कुछ अल्फाबेट्स को ऐड कर लेता हूं। ठीक है, इसको मैं मान लेता हूं पी क्यू, ठीक है, और यहां पे मैं मान लेता हूं के यहां पे मैं मान लेता हूं एल, ठीक है, इतना कुछ भी मान सकते हो, एक्स वाई जेड जो भी आप यहाँ पे नहीं दिख रहा है वहां पे कुछ एक्स्ट्रा जो भी अल्फाबेट्स ए से लेकर जेड तक है वो डाल दो, लेकिन रिपीट नहीं होना चाहिए, बस इतना ध्यान में रखना है, ठीक है। तो मैंने डाल दिया। अब यहाँ पे आप बिल्कुल ध्यान देना कि मैं क्या कर सकता हूं, ठीक है। ये मेरा क्या है, पी है, ये क्यू है, करेक्ट है। ये वाला पार्ट मेरा क्या है, के है ना, ठीक है ना, और ये वाला पार्ट क्या है मेरे लिए, एल है, ठीक है, ये हो गया। अब यहां पे अगर आप एक चीज नोटिस कर पा रहे हो बिल्कुल ध्यान से, तो ये 130 जो एंगल बन रहा है और ये नीचे इसके एक्स वाला जो बन रहा है, ये नीचे जो एक्स वाला बन रहा है, ये एक दूसरे को क्या कर रहे हैं मुझे बताओ, कौन सा प्रॉपर्टी यूज हो रहा है पैरेलल लाइन का, बताओ मुझे याद अगर आपको हो रहा होगा तो यहां पे वीडियो को पॉज करो और मुझे कमेंट सेक्शन में फटाफट से बताओ कि ये कौन सी प्रॉपर्टी हो रही है। तो अगर आपको याद आ रहा होगा कि ये दोनों को अगर मैं प्लस करूंगा तो प्लस करके 180 आएगा। क्यों आएगा 180? लीनियर पेयर है, करेक्ट है, दिख रहा है ये एक लाइन यहाँ पे है और यहाँ से ये दो एंगल बन रहे हैं यहाँ पे एक ही लाइन में, दैट इज 180 होगा। तो हम लोग सीधा सीधा क्या बोल सकते हैं, अगर आपको कुछ नाम देना है ना तो इसको भी नाम दे दो, इसको नाम मैं दे देता हूं, चलो क्या दूं नाम बताओ, ए दे दूं क्या, चलो ए दे देता हूं, और कुछ लिखा नहीं है ना मैंने, हाँ ए बी लिख सकता हूं इसको, यहां पे मैं सी डी लिख सकता हूं, करेक्ट है, नाम दे दिया मैंने। अब ये क्या हो जाएगा देखो, यहां पे अगर आप देखोगे तो यहां पे पी के ए बराबर पी के ए वो एंगल बन रहा है मेरा, या फिर ए ए के पी बन रहा है ये, इसको मैं लिख सकता हूं एंगल ए के पी, करेक्ट है, ये एंगल जो नाम देना है वो दे सकते हो, ए के पी हो गया। और दूसरा मेरा ए एक्स और क्या है यहाँ पे वाई, नहीं इसका नाम क्या एल रखा है, सॉरी, तो ये हो जाएगा एंगल ए एक्स एल, ठीक है। ये दोनों को प्लस करके क्या हो रहा है दोस्तों, इन दोनों को प्लस करके क्या आ रहा है 180। क्यों आ रहा है, रीजन कौन बताएगा, लीनियर पेयर, शॉर्टकट में लिख सकते हो, कोई परेशानी नहीं है, ठीक है, लेकिन फुल लिखा करो, ज्यादा मार्क्स मिलने के चांसेस है। अब ए के पी क्या है, 130 है, 130 plus x is equal to 180, तो देयरफॉर x का वैल्यू यहां से मिल गया, x will be equal to 180 minus 130, that will be equal to 50 degree, x का वैल्यू मिल गया 50 डिग्री, एक आंसर आ गया। सेम ऐसे ही y निकालना है आपको, यहाँ पे भी आप देखो ये y है, ये 50 है, ये भी लीनियर पेयर में है, तो इन दोनों को प्लस करके क्या आएगा 180 आएगा, तो मैं सीधा सीधा लिख सकता हूँ, डायरेक्ट यहाँ पे करना है तो डायरेक्ट भी कर सकते हो, that is y plus 50 is equal to 180, correct है, y plus 50 is equal to 180 direct भी लिखना है तो लिख सकते हो, जो कि आएगा लीनियर पेयर की वजह से, ठीक है। तो यहाँ पे y का वैल्यू मिल जाएगा 180 minus fifty that will be equal to कितना हो जाएगा 130 डिग्री। तो एक अपने को मिला x का वैल्यू 50, y का वैल्यू 130, करेक्ट है, आ रहा है ना बराबर, हाँ बराबर आ रहा है, अब तक यहां तक बराबर आया। तो मतलब हमने हमारा जो दो क्वेश्चन पूछा था, एक x का वैल्यू एक y का वैल्यू, ये दो वैल्यू हमने क्लियर कट सॉल्व कर लिया है। अब तीसरा एक और चीज पूछा है कि लाइन L और लाइन M जो है एक दूसरे को पैरेलल है, ऐसा हम लोग को क्या करना है, प्रूव करके दिखाना है, ठीक है। अब यहां पे आप देखोगे कि x का वैल्यू और ये y का वैल्यू, ठीक है ना, ये एंगल x जो है दोस्तों हमारा, ठीक है, और यहां पे एंगल y है, एंड साथ ही में हम लोग का एक लाइन है, ठीक है ना, ये क्या है, इंटीरियर एंगल है। सबसे पहली बात ये क्या है, एक दूसरे को इंटीरियर है। और साथ ही में यहां पे आप देखो कि एक लाइन मेरा ट्रांसवर्सल हो रहा है ना यहां पे क्लियरली, तो मैं क्या बोल सकता हूं कि ये इंटीरियर एंगल्स है ऑफ लाइन किसका किसका, L parallel to line M का। एंड यहां पे एक और चीज हो रहा है, क्या हो रहा है कि मेरा जो N है, लाइन L जो है N, N है ना ये, इसका नाम क्या है, N रखा है मैंने, तो N जो है वो एक ट्रांसवर्सल है, इज ट्रांसवर्सल। ये लाइन मेरे लिए क्या है, ट्रांसवर्सल है। तो मैं क्या बोल सकता हूं कि ट्रांसवर्सल होने के वजह से ये चीज क्या है, पैरेलल हो जाएगी। कब होती है, हम लोग का ये रिवर्स हो गया, मतलब इसके लिए कोई प्रूफ तो नहीं है, कन्वर्स में कोई प्रूफ लिखा तो नहीं गया इसके लिए, लेकिन हम सीधा सीधा बोल सकते हैं ना कि जब दोनों ये दोनों इंटीरियर एंगल है, जब दो पैरेलल के बीच में आ रही है और एक ट्रांसवर्सल की वजह से आ रही है, तो हम लोग सीधा सीधा बोल सकते हैं कि ये जो लाइन है और ये लाइन एक दूसरे को पैरेलल होंगे, तो line L will be parallel to line M, और यही प्रूफ करके हमें बताना था। तो एक्स का वैल्यू भी निकल गया पचास, वाई का वैल्यू भी निकल गया, और ये हमने जो शो करना था वो भी हमने प्रूफ करके बिल्कुल आसानी से बता दिया। क्लियर है, समझ में आ गया? तो उम्मीद करता हूं क्वेश्चन नंबर कौन सा था ये, क्वेश्चन नंबर फोर्थ, ये भी हमारा समझ में आ गया। अब एक और क्वेश्चन ले लेते हैं, आखिरी क्वेश्चन है, हम बाकी का अगले लेक्चर में कर लेंगे। तो एक फाइनल क्वेश्चन कराता हूं आज के इस लेक्चर में, जो कि होगा क्वेश्चन नंबर फाइव। अब क्या है ये क्वेश्चन नंबर फाइव, बिल्कुल ध्यान से देखना, पहले समझो। कभी भी आपके एग्जाम में जब आपको क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन जब दिखता है तो उसको पहले समझो कि एक्चुअल में पूछा क्या है, कौन से चैप्टर से पूछा है, ठीक है ना, फिर उसको फ्रेम करो, फिर गिवन वगैरह लिखो। अब देखो क्या बोला कि line A B parallel to C D parallel to E F, यहां पे मतलब तीन लाइन पैरेलल है, चलो ठीक है, दिख रहा है तीन लाइन पैरेलल है। अब उसके बाद बोल रहा है कि लाइन क्यूपी ट्रांसवर्सल है, ये भी एक ट्रांसवर्सल है, मतलब सेम वैसे ही टाइप का एग्जांपल है। हमें पूछा है कि वाई और जेड का जो रेशियो है वो थ्री टू सेवन है, वाई जेड किधर है, देखो ये वाई है ये जेड है। अब इन दोनों का जो वैल्यू निकालना है, लेकिन इनका एक रेशियो में वैल्यू देके रखा है, वाई टू जेड का वैल्यू थ्री टू सेवन है, तो हमें बोल रहा है कि find the measure of angle X, ये एंगल एक्स है, इसका मेजर निकालना है। क्या करेंगे, सबसे पहले मुझे एक यहाँ पे जब भी रेशियो वाला सम आता है ना, तो आपको एक मैं एक चीज बता दूं, इसको कुछ मान लो, रेशियो जो होता है ना, रेशियो उसको कुछ एक कॉमन मल्टीपल में मान लो। तो हम क्या मानेंगे दोस्तों, यहाँ पे मैं बता दूं हम क्या मान लेंगे, एक्स मान लेते हैं। तो let common multiple, sorry common multiple, ठीक है, let common multiple be M, हम एम मान लेते हैं क्योंकि एक्स वाई जेड हम लोग ऑलरेडी इसमें दिख रहा है, तो हम लोग एक्स वगैरह नहीं मानेंगे, हम एम मान लेते हैं। आप कुछ भी मान सकते हो, पी वगैरह नहीं है, पी भी है तो पी भी नहीं मान सकते, तो कुछ ऐसे अल्फाबेट मानो जो इसमें नहीं है, तो हमने क्या मान लिया, एम मान लिया, ठीक है, ये समझ में आ गया। अब मुझे पता है एक रेशियो हमें दिया y is to Z is equal to three is to seven हमें दिया हुआ, ये क्या है, गिवन है, ठीक है, ये हम लोग को क्या है, गिवन है। तो अकॉर्डिंग टू हमने जो कॉमन मल्टीपल एम माना हुआ है, तो हमारा क्या हो जाएगा, वाई का वैल्यू हो जाएगा थ्री एम और जेड का वैल्यू हो जाएगा दोस्तों सेवन एम, क्योंकि हमने कॉमन मल्टीपल माना हुआ है। इतना समझा। अब नेक्स्ट स्टेप में मैं क्या करूंगा यहां पे कि मेरा जो लाइन आप देखो ये जो ए बी वाला लाइन है ये सी डी से क्या है, पैरेलल है, ठीक है। तो मैं क्या लिख सकता हूं यहाँ पे, लाइन ए बी जो है ये सी डी से पैरेलल है और सी डी वाला ई एफ से पैरेलल है, तो मैं सीधा सीधा ए बी को और ई एफ को पैरेलल बता सकता हूं ना। तो लाइन मेरा ए बी करेक्ट है, पहला वाला line is parallel to line E F, मैंने तीसरा वाला लाइन लिया। और दूसरा एक चीज है कि जो मेरा पीक्यू है, ये जो मेरा पीक्यू का लाइन है, क्यूपी बोल लो पीक्यू बोल लो एक ही बात है, ये जो लाइन है ये क्या है मेरे लिए, ट्रांसवर्सल है, ये क्या है मेरे लिए, ट्रांसवर्सल है। तो इसके अकॉर्डिंगली हम लोग क्या बोल सकते हैं कि जब भी कोई दो लाइन एक पैरेलल होता है और उसमें से एक ट्रांसवर्सल आता है तो हम लोग कुछ प्रॉपर्टीज लगा सकते हैं, करेक्ट है, लगा सकते हैं कि नहीं लगा सकते प्रॉपर्टी। अब यहां पे बिल्कुल ध्यान से देखना आप लोग, बिल्कुल ध्यान से देखना कि क्या प्रॉपर्टी हम लोग का यहां पे लगने वाला है। देखो अब ये जो x दिख रहा है आपको, ये जो एंगल x दिख रहा है और ये जो एंगल z दिख रहा है, इसको मैं थोड़ा सा ना जूम आउट करके बाहर निकालता हूं। देखो ध्यान से, ये इस प्रकार का लाइन है ये वाला, ठीक है, और ये ट्रांसवर्सल इधर गया है और ये वाला जो लाइन है वो इधर गया है। तो यहां पे जो मेरा एंगल है वो मेरा x है, यहां पे जो मेरा एंगल है वो z है। तो ये क्या बन रहा है, z बन रहा है। मैंने आपको बताया था कि जब भी z बनता है तो जो बाहर के जो एंगल्स होते हैं, सॉरी अंदर के जो एंगल्स होते हैं वो क्या होते हैं, एक दूसरे को अल्टरनेट होते हैं। तो यानी कि जो मेरा x है और ये z जो है ये दूसरे को क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। क्यों? Because of alternate angle. ये हमने पढ़ा हुआ है ऑलरेडी लेक्चर्स में, अगर आपने ध्यान दिया होगा तो आपको समझा होगा। तो यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं कि angle x is nothing but angle z। हम लोग क्या बता सकते हैं कि ये दोनों एक दूसरे को इक्वल है। क्यों इक्वल है? Because of alternate angle. सही है, यहां तक समझा? अल्टरनेट एंगल की वजह से एक दूसरे को क्या है वो इक्वल है। यहाँ पे आप ये जो मैंने रफ किया अभी वो आप चाहिए तो रहने दोगे अपने बुक में तो भी चल जाएगा, कोई परेशानी नहीं है। जो चेक करने वाला है उसको समझेगा कि हाँ आपने इसको किया है, ठीक है। चलो नेक्स्ट स्टेप। अब ये चीज आपको समझ में आ गया ना, कौन सा वाला समझ में आ गया कि ये z और ये x का वैल्यू जो है वो सेम है। अब यहां पे मैं क्या बोल सकता हूं कि एंगल x जो है वो z के बराबर है, तो z का तो हमने ऑलरेडी लिखा हुआ है वैल्यू जो कि कॉमन मल्टीपल में आया था, तो z is equal to seven m है, इसका मतलब x का वैल्यू भी सेवन एम हो जाएगा। तो हम लोग यहां से क्या लिख सकते हैं, हम लोग यहां से लिख सकते हैं देयरफॉर कि अगर मेरा z जो है वो x के बराबर है और z का वैल्यू सेवन एम है, तो मैं बोल सकता हूं कि angle x will be also seven m, ये मैं बोल सकता हूं कि नहीं। तो एंगल x का वैल्यू भी सेवन एम हो गया, ठीक है। इसको मैं मान लेता हूं इक्वेशन नंबर वन, ठीक है, इसको मान लो, आप चाहिए तो कुछ भी नंबर नाम दे सकते हो। अब एक और चीज यहां पे देखो, मेरा जो ये पहला लाइन है जिसका नाम है एबी और तीसरा लाइन है ये हमने तो ले लिया। अब मैं ये दोनों वाले को लाइन ले रहा हूं, फर्स्ट और सेकंड वाले को लाइन को ले रहा हूं जो कि है एबी और सीडी। तो मैं क्या लिखता हूं यहाँ पे कि line AB parallel to line CD, ठीक है, लाइन सीडी से पैरेलल है और वापस से वही ट्रांसवर्सल आ रहा है बीच में जो कि है पीक्यू। तो पीक्यू मेरा फिर से क्या है, ट्रांसवर्सल है। समझ में आ रहा है कि नहीं, कमेंट करते रहना, ठीक है। ट्रांसवर्सल है तो इसके अकॉर्डिंग मैं क्या बोल सकता हूं कि हमारा यहाँ पे जो x और y का वैल्यू दिख रहा है इनको मैं प्लस करूंगा तो 180 आ जाएगा because of the interior angle. तो मेरा angle x plus angle y will be 180 degree, will be plus करके क्या बोलेंगे मैं, 180 डिग्री आएगा। ये क्यों आएगा, बिकॉज एक प्रॉपर्टी हमारा इंटीरियर एंगल का कि अगर अंदर के एंगल को प्लस करते हैं तो वो 180 के बराबर आता है। तो प्लस कर लो फटाफट से। एंगल एक्स कितना है, देखो एंगल एक्स कितना है, अभी अभी तो निकाला 7m आया है, एंगल एक्स 7m है। एंगल वाई कितना है हम लोग को पहले से ही पता है जो कि 3m है, तो 7m plus 3m is equal to 180, इसका मतलब 10m is equal to 180 हो जाएगा। Therefore m will be equal to what, देखो यहाँ पे अब मैं क्या करता हूं, इसको थोड़ा सा और ऊपर लेता हूं, हमारा स्पेस खत्म हो रहा है ना, तो मैं क्या कर रहा हूं थोड़ा सा इसको मैं ऊपर सरका रहा हूं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ध्यान से, ठीक है, बिल्कुल ध्यान से देखना, सब चीज यहाँ पे ही है। क्या बोल रहे हैं, ten m is equal to 180 ना, तो देयरफॉर एम का वैल्यू कितना आ जाएगा बताओ मुझे, एम का वैल्यू कितना आ जाएगा 180 डिवाइड बाय 10, तो देयरफॉर यहाँ पे एम का वैल्यू कितना मिल गया, 18 मिल गया। अब एम का वैल्यू जब 18 मिल गया तो हमें बाकी चीज का वैल्यू भी मिल जाएगा यहां से। कैसे मिलेगा, ध्यान दो, एक्स का वैल्यू मैंने मान के रखा है, क्या है, एक्स का वैल्यू है 7m, तो यहां पे हम लोग बोल सकते हैं कि angle x is equal to 7m, तो therefore angle x will be equal to 7 multiply by 18, बराबर ना, m का वैल्यू 18 है ना, 7 18 का कितना होता है 126, तो देयरफॉर एंगल x का वैल्यू जो हमें पूछा था आ गया 126 degree, and this is your final answer. Clear है, कितना आसानी से निकाल दिया, समझ में आ गया। तो उम्मीद करता हूं, देखो एंगल वाई और एंगल जेड पूछा नहीं, अगर आप निकालोगे तो और अच्छी बात है, पर मार्क्स एक्स्ट्रा नहीं मिलेगा, इतना ही पूछा था तो उतना ही निकालो, अगर आप एक्स्ट्रा निकालते हो टाइम है तो बिल्कुल निकाल लो, ठीक है। चलो फिर यही था हमारा आज के तीन क्वेश्चन जो हमने बहुत बेहतरीन तरीके से करा दिए। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये तीनों क्वेश्चन बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गए होंगे। तो मैं क्या करता हूं, आज का लेक्चर इसी के साथ समाप्त करता हूं। छोटा लेक्चर था, तीन ही क्वेश्चन किया, लेकिन बहुत इफेक्टिव था। उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत मजा आएगा पढ़ के। अब क्या करेंगे, जो अगला क्वेश्चन है, दो से तीन क्वेश्चन बचे हैं ना इस प्रॉब्लम सेट में, तो वो हम लेक्चर नंबर 3 में कंटिन्यू कर लेंगे, आप लोग देख लेना, ठीक है। चलो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके जरूर से बताना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और अगर फर्स्ट टाइम आए हो हमारे चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार, तो देर किस बात की, फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम जब भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.